हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर हूँ आपके साथ एक नया वीडियो लेकर। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे जिन छात्रों की अंतिम वर्ष की परीक्षाएं चल रही हैं और जो बीएड के लिए प्रवेश परीक्षा में शामिल हुए थे, अब उन सभी छात्रों के पास एक समस्या ये थी कि यदि उनका रिजल्ट घोषित नहीं किया जाता है, उनकी परीक्षाएं समय से नहीं हो पाती हैं, तो क्या वह बीएड इस सत्र के लिए यानी जो 2020 में सत्र प्रारंभ होने जा रहा है, क्या उसमें शामिल हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। तो उसके संबंध में एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। आप सभी के सामने स्क्रीन पर एक आर्टिकल दिख रहा होगा जिसमें लिखा है कि बीएड में प्रवेश के लिए काउंसलिंग निरस्त। काउंसलिंग निरस्त का मतलब ये है कि फ़िलहाल के लिए निरस्त कर दी गई है और अक्टूबर के माह में ये काउंसलिंग दर्ज कराई जाएगी। अब आप लोग पहले ये खबर देख लेते हैं जो अंतिम ईयर के छात्रों के लिए है। लिखा है Final ईयर के छात्रों को बीएड में राहत, सत्र 2020 और 2022 में बीएड कॉलेजों में प्रवेश को लाइन में लगे स्नातक Final ईयर के छात्रों को बहुत बड़ी राहत मिल गई है। लखनऊ विश्वविद्यालय ने 21 सितंबर से प्रस्तावित काउंसलिंग को स्थगित कर दिया है। काउंसलिंग स्थगित होने से अंतिम वर्ष के छात्रों को काउंसलिंग में शामिल होने की उम्मीद जग गई है। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय से संबद्ध नौ जिलों में 6000 करीब छात्र ऐसे हैं जिनके अंतिम वर्ष की परीक्षाओं के पेपर चल रहे हैं, अंतिम वर्ष के पेपर चल रहे हैं। इन छात्रों ने बीएड वर्ष के आधार पर यानी कि अंतिम साल पे जो लोग अपीयरिंग में अप्लाई करते थे ना, उसके आधार पर इन्होंने बीएड का एंट्रेंस एग्जाम दिया था। प्रवेश परीक्षा में अंतिम वर्ष के छात्रों को शामिल करने की छूट थी, लेकिन काउंसलिंग के वक्त मार्कशीट प्रस्तुत करने की जो बाध्यता है वो समस्या आती, तो इसलिए कोरोना के चलते जो समस्याएँ पैदा हुई थी तो इसमें अक्टूबर से पहले संभव नहीं है रिजल्ट भी। तो आप लोग समझिए कि अक्टूबर यानी कि अंतिम ईयर के जो भी छात्र हैं वो ये समझ लीजिए कि जब तक आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया प्रारंभ होगी तब तक सभी का परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। तो ये कुछ अपडेट है, वो लोग अब शामिल हो सकते हैं और हो सकता है इससे कई लोगों का भला भी हो जाए। अब देख लेते हैं कब काउंसलिंग प्रक्रिया हो सकती है। इसमें लिखा है कि काउंसलिंग को फ़िलहाल के लिए टाल दिया है, अब यह काउंसलिंग है आगामी अक्टूबर माह में आयोजित की जाएगी। अक्टूबर माह में कब आयोजित की जाएगी? जब आपके अंतिम वर्ष के परिणाम आ जाएंगे। तो ये कुछ एक जानकारी है छटपुट। बाकी छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर की भी अपडेट के बारे में अगर कहें तो आपकी भी जो अंतिम ईयर की परीक्षाओं का जो रिजल्ट है वो ये समझ लीजिए जैसे ही इसकी काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होगी उससे कुछ दिन पहले आपका परीक्षा परिणाम जारी कर दिया जाएगा। बाकी अगर यूजी की बात करें यानी कि जो बीकॉम में है, बीए में है, बीएससी में है, जिनको प्रमोट किया गया था, तो उनका रिजल्ट भी हो सकता है कि इस सितंबर के अंतिम सप्ताह तक आ जाए, क्योंकि अभी तक क्या था कि जो उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन चल रहा था वो लगभग लगभग अंतिम चरण में है। यूजी और पीजी जिनको प्रमोट किया गया है तो सभी का परीक्षा परिणाम एक साथ ही आना है, तो इसलिए हो सकता है ये पूरा आपका सितंबर अंत तक चला जाए। तो कुछ एक अपडेट है। बाकी अगर उससे रिलेटेड अगर कोई भी नई जानकारी आती है तो आप सभी के साथ चैनल के माध्यम से सबसे पहले साझा की जाएगी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपका कोई प्रश्न है तो आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, अन्यथा आप कमेंट कर दीजिएगा, आपको यथा समय रिप्लाई।